अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेधिनि विश्वविनोदिनि नन्दनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि विष्णुविलासिनि जिष्णुनुते भगवति हेशिति कण्ठकुटुम्बिनि भूरि कुटुम्बिनि भूरि कृते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। सुरवरवर्षिणि दुर्धरधर्षिणि दुर्मुखमर्षिणि हर्षरते त्रिभुवनपोषिणि शङ्करतोषिणि किल्बिषमोषिणि घोषरते धनुजनिरोषिणि दितिसुतरोषिणि दुर्मदशोषिणि सिन्धुसुते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। अयि जगदम्ब मदम्ब कदम्ब वनप्रियवासिनि हासरते शिखरि शिरोमणि तुङ्ग हिमालय शृङ्गनिजालय मध्यगते मधु मधुरे मधुकैटभगञ्जिनि कैटभभञ्जिनि रासरते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। अयि शतखण्डविखण्डितरुण्डवितुण्डितशुण्डगजाधिपते रिपुगजगण्डविदारणचण्डपराक्रमशुण्डमृगाधिपते निजभुजदण्डनिपातितखण्डविपातितमुण्डभटाधिपते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते।
ऐरणदुर्मदशत्रुवधोदित दुर्धर निर्जर शक्तिभृते चतुरविचारधुरीण महाशिवदूतकृतप्रमथाधिपते धुरित धुरीह दुराशय दुर्मति दानवदूतकृतान्तमते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते। अयि शरणागत
Hello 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 one two three mic check.
वैरिवधूवरवीरवराभयदायकरे त्रिभुवनमस्तकशूलविरोधि शिरोधिकृतामलशूलकरे धूमि धूमि तामरदुन्दुभिनादमहोमुखरीकृततिग्मकरे जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते।
एक बार सारे बच्चे फटाफट से लाइक कर दो जी।
अयि निजहुङ्कृतिमात्र निराकृत धूम्रविलोचन धूम्रशते समरविशोषित शोणित बीज समुद्भव शोणित बीजलते शिव शिव शुम्भ निशुम्भ महाहवतर्पित भूतपिशाचरते जय जय हे महिषासुरमर्दिनि रम्यकपर्दिनि शैलसुते।
Hello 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 hello. सारे बच्चे एक बार फटाफट से लाइक का बटन दबा दो, दबा दो मेरे बच्चे, लाइक कर दिया करो। तुम बातें मानते नहीं हो मेरी, तुम्हारी पिटाई होने वाली होगी है, तुम्हारी पिटाई, पिटाई होने वाली होगी है तुम्हारी पिटाई, ध्यान रखना। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है जी? गुड इवनिंग पाल साहब, good evening,
धनुरनुसङ्गर।
very good evening मेरे बच्चों, very good evening Jyoti, very good evening Indrel, Sanjana, Naman, Hansika, Aman, Vivek, उसके बाद जी भाग्यश्री, दिव्यांशी, आदित्य, चांदनी, ओ Chandni, good evening Riddhi, good evening Pooja, good evening Rahul, good evening Pranjal, good evening Ridhima, good evening Alice Gupta, good evening Sanjana, very good evening मेरे बच्चों, क्या हाल चाल है? कैसी लगी अनाउंसमेंट? आज जो मैंने मैराथन की अनाउंसमेंट की है कैसी लगी? मेरे को लग नहीं रहा अच्छी लगी।
एक ही तुमसे काम कहा था बस कि हर ग्रुप में शेयर कर देना, अपने स्टेटस पे लगा लेना, और ऐसे महानालायक बच्चे हैं ना आपने ग्रुप में डाली ना आपने स्टेटस पे लगाई। बच्चा कह रहा है तुम्हें कैसे पता, तुम ये बताओ, क्योंकि मैं भी तो कुछ ग्रुप में ऐड हूँ, जिस ग्रुप में तुम ऐड हो तो मेरे को तो किसी ग्रुप में दिखी नहीं वो। मतलब अपना अपना बस अपना खा लिया, बाकी बच्चे ऐसे ऐसे करा गए। गाबा सर चाहे दस घंटे बोले, चाहे बारह घंटे बोले, चाहे पंद्रह घंटे बोले, हमरा क्या, हमें हम तो देख लेंगे, बस हमें अपना देखना है, हमें दूसरों से क्या मतलब। ऐसे नालायक बच्चे मेरे, बिल्कुल नालायक बच्चे हैं। यहाँ कहने से क्या फायदा, पावर पैक अनाउंसमेंट, ये अनाउंसमेंट, वो अनाउंसमेंट। मेरे को मेरे को उसके कमेंट और व्यूज देख के पता लग गया तुम नालायक बच्चे, तुमने शेयर तक नहीं की किसी बच्चे के साथ। हाँ इसका इंतजार था, वो घड़ी आ गई। बातें करवा लो बस तुमसे, हंस रहे हो तुम मेरी बातें सुन के बेटे, हंस रहे हो, तुम्हारे चेहरे पे स्माइल है। अभी भी तुम्हारे पास रात तक का टाइम है, ठीक है, सारी जगह शेयर कर देना। जब मैं सुबह उठूं सो के तो मेरे को हर ग्रुप में हर बच्चे के स्टेटस पे दिखे वो कि आपने अनाउंसमेंट लगाई है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ठीक है जी, चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है जी। चलो तो फाइनली अब हम 20 तारीख को मिल रहे हैं, मतलब वैसे तो हम डेली मिल रहे हैं, बट 20 तारीख को हम मिल रहे हैं इनकम टैक्स के लिए, और 12 घंटे फुल एंजॉय करेंगे। एंजॉय का मतलब इनकम टैक्स की रिवीजन की पूरी कोशिश करेंगे, और जित, जितना मैक्सिमम हो सकेगा उतना हम रिवाइज करेंगे। <clears throat> ठीक है, कोशिश हमारी ये होगी कि मैक्सिमम टू मैक्सिमम हम रिवाइज करें। और जो पीडीएफ मैंने तुम्हें दिखाया है, मैं पीडीएफ कल दोपहर तक वो TELEGRAM पे डाल दूंगा, तो उस TELEGRAM से पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना और चेक कर लेना उसमें कौन कौन से टॉपिक हैं, ठीक है ना। एक बार चेक कर लेना कौन कौन से टॉपिक हमें कवर करने हैं। तो कोशिश करेंगे कि 12 घंटे के अंदर मैक्सिमम वो टॉपिक हम मैं कवर करवा दूं। और मैं अभी एक अनाउंसमेंट और करूंगा, बट अभी नहीं बता रहा, वो 20 तारीख को ही बताऊंगा मैं, ठीक है ना। मतलब अगर कोई टॉपिक बैलेंस हो जाएंगे तो क्या पता मैं एक आधी क्लास और ले लूं, वो बताऊंगा 20 तारीख को। और 20 तारीख को हम कोशिश करेंगे मैक्सिमम सब कुछ कवर करने की, बस ये पर ध्यान दो जी। Thank you so much ji, thank you. चलो बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। अब एक बार फटाफट से यहाँ पे आ जाओ जी, अब एक बार फटाफट से आ जाओ। अब यहाँ पे इधर देखो ध्यान से, अब आ जाओ अपने GST वाली क्लास के ऊपर जी। अब GST वाले क्लास के ऊपर हमारे तीन नहीं I think चार आरसीएम हमारे बैलेंस बचे हैं। चार आरसीएम हमारे कौन कौन से बैलेंस बचे हैं जी? एक तो हमारा आरसीएम बैलेंस बचा जीटीए वाला, और एक हमारा आरसीएम बैलेंस बचा हुआ है लीगल सर्विस। अब लीगल सर्विस में दो केस आते हैं, एक तो एडवोकेट की सर्विस हो गया और एक आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल जो है उसकी सर्विस हो गया। फिर तीसरा हमारा केस क्या निकल के आ रहा है, एक हमारा गवर्नमेंट की सर्विस जो है ना, ये चार रिवर्स चार्ज वाली एंट्री हमारी बैलेंस बची है जो एग्जम्पशन से इंटरलिंक करती है। यश, मैंने तुम्हें रिप्लाई कमेंट बॉक्स के अंदर भी किया था, और फिर वही दोबारा से आप मैसेज कर रहे हो और पांच पांच बार मैसेज कर रहे हो मेरे बच्चे, एक बार मैसेज भगवान ने मेरे को चार आंखें दी हैं, देखो दो तो ये रही है और दो ऊपर मैंने और लगा रखी है, और आपके रिप्लाई मैंने अभी कमेंट बॉक्स में किया भी था कि मैं यूट्यूब पे अपलोड कर दूंगा। अब उस टाइम आप निकल गए होगे कहीं, फिर आप दोबारा आ गए होगे, फिर आपको लगा मैं ओहो अब मैसेज तो मैं कर देता हूँ, नालायक। चलो जी, रेमन ऑलरेडी ऑलरेडी डली हुई है और उसका लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में डाल दिया जी। चलो इधर सुनो ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, प्लीज बातचीत नहीं भाई। अब अगले आने वाला ना आधा पौना घंटा बिल्कुल शांत होकर बैठ जाना और ये लाइव चैट में बातचीत थोड़ी सी कम कर लिया करो, तुम्हारे एग्जाम आने वाले हैं, तुम पढ़ने वाले बच्चे बन जाओ। अब तुम यहाँ पे ना परिवार बनाना बंद कर दो अपना, ये कोई तुम्हारा परिवार नहीं है कि कौन बिहार से कोई तमिलनाडु से है, ठीक है ना। अपना पढ़ने पे ध्यान लगाओ, एग्जाम निकलेंगे तो बात बनेगी, एग्जाम निकलेंगे तो दुनिया पूछेगी, फेलियर को दुनिया नहीं पूछती, सक्सेसफुल को पूछती है। तो अगर सक्सेसफुल बनना है तो पढ़ना पड़ेगा, बस ये पर ध्यान दो, ठीक है जी। चलो इधर सुनो, मैं ध्यान से कहना क्या चाह रहा हूं, मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है। तो यहाँ पे तीन एंट्री मैंने बैलेंस बची है, तो पहली एंट्री जो मैं कंप्लीट करवाना हूँ ना, पहली एंट्री हम कंप्लीट कर रहे हैं जो हमारी लीगल सर्विस है ना, ये वाली एंट्री हम कंप्लीट कर रहे हैं। अब मैं ना आपको एक बार आरसीएम वाली एंट्री दिखा देता हूं कि आरसीएम में क्या एंट्री है, फिर इसकी एग्जम्पशन से क्या इंटरलिंकिंग है, फिर एक बार वो समझेंगे जी, ठीक है जी। अब सुनो एक बार ध्यान से, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। देखो पहली एंट्री क्या कह रही है, फर्स्ट एंट्री ये बात कहना चाह रही है कि अगर मान लो एक इंडिविजुअल एडवोकेट है, individual advocate including a senior advocate और फर्म ऑफ एडवोकेट, उसने तीन लोग बोले हैं। उसने पहला क्या बोला है, उसने पहला बोला है एक तो अगर कोई इंडिविजुअल एडवोकेट है या कोई आपका सीनियर एडवोकेट है या फिर आपकी फर्म ऑफ एडवोकेट है, मतलब उसने क्या बोला, या तो इंडिविजुअल एडवोकेट है या सीनियर एडवोकेट है या फर्म ऑफ एडवोकेट है, अगर इनमें से कोई भी अगर लीगल सर्विस दे रहा है, अब लीगल सर्विस किसको दे रहा है, बिजनेस एंटिटी को दे रहा है, तो ये देखने से लग रहा है कि बिजनेस एंटिटी GST पे करेगी और ये लोग GST पे नहीं करेंगे, देखने से तो बस ये लग रहा है। मतलब अगर मैं सिंपल सी बात बोलता हूं, अगर मैं सिर्फ आरसीएम की एंट्री पढ़ूं ना, तो आरसीएम में तो बस ये एंट्री है। आरसीएम में एंट्री क्या निकल के आ रही है, अगर individual advocate, senior advocate, firm of advocate अगर लीगल सर्विस देंगे बिजनेस एंटिटी को, तो देखने से क्या लग रहा है कि बिजनेस एंटिटी GST पे करेगी, ये लोग GST पे नहीं करेंगे। आरसीएम से लग रही है इतनी सी एंट्री, बट एक्चुअल में इसकी रियलिटी ये नहीं है। अब इसकी रियलिटी एक्चुअल में क्या है, मतलब बहुत सारे पॉइंट एग्जम्पशन में कवर हैं और फाइनली आरसीएम में कौन सा पॉइंट कवर होगा हमें यहां पर वो देखना, बस ये पर ध्यान दो। अब मैं तुम्हें दिखा रहा हूं इसकी रियलिटी क्या निकल के आ रही है। अब इसकी रियलिटी जो निकल के आ रही है ना इस एंट्री की, अच्छा एक बार इससे अगली एंट्री भी पढ़ लो। अगली एंट्री में क्या लिखा है कि अगर कोई आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल है, अगर आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल अगर सर्विस देगा बिजनेस एंटिटी को, उस केस के अंदर भी क्या लगेगा, आरसीएम लगेगा। याद करो को मैंने पहले भी कहा था कोर्ट और ट्राइब्यूनल की सर्विस पर GST नहीं लगता, पर आर्बिट्रल ट्राइब्यूनल, ये ट्राइब्यूनल ऐसे हैं जो लॉ में एस्टेब्लिश नहीं होते, ये प्राइवेट ट्राइब्यूनल है, इनकी सर्विस पर GST एप्लीकेबल होगा, बस ये पर ध्यान दो। तो मेन क्रक्स क्या निकल के आ रहा है, क्रक्स ये निकल के आ रहा है कि अगर इंडिविजुअल एडवोकेट ने सर्विस दी है सीनियर एडवोकेट ने सर्विस दी है या फर्म ऑफ एडवोकेट ने सर्विस दी है या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल ने सर्विस दी है, अगर इन्होंने सर्विस दी है लीगल सर्विस और किसको दी है, बिजनेस एंटिटी को, उस केस में बिजनेस एंटिटी GST पे करेगी, ये GST पे नहीं करेंगे। ये फाइनली क्रक्स निकल के आ रहा है आरसीएम का। मतलब अगर कोई बच्चा सिर्फ आरसीएम की एंट्री पढ़ेगा, मैं दोबारा बोल रहा हूं, अगर कोई बच्चा सिर्फ आरसीएम की एंट्री पढ़ेगा तो आरसीएम की एंट्री पढ़ने के बाद ना क्रक्स ये निकल के आएगा कि अगर ये सर्विस लीगल सर्विस देंगे बिजनेस एंटिटी को तो बिजनेस एंटिटी वाले GST पे करेंगे, ये लोग GST पे नहीं करेंगे। ये क्रक्स निकल के आ रहा है। अब मैं तुम्हें इसकी रियलिटी दिखा रहा हूं जी, अब मैं तुम्हें इसकी रियलिटी दिखा रहा हूं। अब एक बार चेक करो इसकी रियलिटी क्या है। अब देखो इतना बड़ा डायग्राम जो है ना वो इसका है, और इस डायग्राम के बाद जो तुम्हारे सामने कॉन्सेप्ट क्लैरिटी निकल कर आएगी और जो एग्जाम के क्वेश्चन तुम सोल्व कर पाओगे ना, तुम्हें मजा आ जाएगा। अब इस डायग्राम को बहुत ध्यान से देखना, मैंने यहाँ पे लिखा क्या है। अब देखो यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, पहले यहाँ पे लिखा है service provided by individual advocate मैंने अलग कर दिया, फर्म ऑफ एडवोकेट मैंने अलग कर दिया, और उधर मैंने क्या लिख दिया, सीनियर एडवोकेट मैंने अलग कर दिया, और आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल मैंने अलग कर दिया। अच्छा, तो मतलब अगर मान लो कोई सर्विस दे रहा है individual advocate, firm of advocate अलग है, अगर कोई सर्विस देगा सीनियर एडवोकेट या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, उस केस के अंदर मैंने अलग कर दिया। अब एक बार यहां पे चेक करना मैं कहना क्या चाह रहा हूं। अब गवर्नमेंट ये बात कहना चाह रही है कि अगर कोई इंडिविजुअल एडवोकेट या फर्म ऑफ एडवोकेट अगर सर्विस देंगे या तो बिजनेस एंटिटी को या वो सर्विस देंगे नॉन बिजनेस एंटिटी को। अब फॉर एग्जाम्पल मैं अपना एग्जाम्पल देता हूं, मान लो एक एडवोकेट से ना, मान लो मैं सर्विस ले रहा हूं। अब अगर एक एडवोकेट से मैं सर्विस ले रहा हूं, मैं मान लो नॉन बिजनेस एंटिटी हूं, मैं GST में रजिस्टर्ड नहीं हूं, मैं कोई बिजनेसमैन भी नहीं हूं, तो इसके अंदर फॉरवर्ड चार्ज है, एडवोकेट GST पे करेगा, मैं GST पे नहीं करूंगा, यहां पर आरसीएम नहीं है। तो मतलब सिंपल पॉइंट क्या निकल के आ रहा है, अगर एक इंडिविजुअल एडवोकेट ने या फर्म ऑफ एडवोकेट ने अगर नॉन बिजनेस एंटिटी को सर्विस दी होगी तो आरसीएम एप्लीकेबल नहीं होगा उस पर GST फॉरवर्ड चार्ज में। बट आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये सारे के सारे सर्विस GST में एग्जम्पशन में है। अब सोच के बोलना, जिसने एग्जम्पशन का चैप्टर ही नहीं पढ़ा तो उसके दिमाग में क्या चल रहा होगा कि बिजनेस एंटिटी वाले केस में आरसीएम है और नॉन बिजनेस एंटिटी वाले केस में फॉरवर्ड चार्ज है। बट जिसने एग्जम्पशन पढ़ा होगा उसके दिमाग में क्लिक कर जाएगा। एंट्री नंबर 45 ये बात कहती है कि अगर एडवोकेट सर्विस देगा नॉन बिजनेस एंटिटी को तो वो GST में एग्जम्प्ट है, बस ये पर ध्यान दो। तो पहला पॉइंट तो ये निकल के आ रहा है कि अगर एडवोकेट ने नॉन बिजनेस एंटिटी को सर्विस दी है तो वो GST में एग्जाम्प्ट है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है तो बहुत ध्यान से आंसर करके आना, बस ये पर ध्यान दो। और आपके एग्जाम में कंफर्म इसमें से क्वेश्चन बनने की पूरी पूरी उम्मीद है और बहुत सारे बच्चे गलती करके आएंगे। तो पहली बात तो ये, एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, एक इंडिविजुअल एडवोकेट है, एक फर्म ऑफ एडवोकेट है, उसने एक मान लो फॉर एग्जांपल मदर को सर्विस दी या फादर को सर्विस दी और पर्सनल काम के लिए सर्विस दी, बिजनेस एंटिटी के लिए सर्विस नहीं दी, तो उसका GST क्या होगा, एग्जाम्प्ट है, कोई भी GST एप्लीकेबल नहीं है। फिर अगर इन्होंने सर्विस दी बिजनेस एंटिटी को, अब बिजनेस एंटिटी में तीन कैटेगरी निकल के आ रही है।
या तो बिजनेस एंटिटी सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, लोकल अथॉरिटी है, यूनियन टेरिटरी है, गवर्नमेंट एजेंसी है, तो गवर्नमेंट ने कहा वो एग्जम्प्ट है, उस केस में GST एप्लीकेबल नहीं है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, एक बात मेरे को बताओ, जैसे आजकल आपको बताओ दिल्ली में केजरीवाल जी का केस चल रहा है। अब दिल्ली में केजरीवाल जी का केस चल रहा है तो आज हाई कोर्ट से I think उनको मेरे ख्याल से रेमेडी नहीं मिली, मतलब हाई कोर्ट ने कहा जी अभी वो जेल में रहेंगे। तो जो ईडी है, ईडी, ईडी का जो वकील है ना, I think वकील का नाम मेरे को याद नहीं आ रहा, राजू राजू करके एक वकील है। अब ये वकील कौन सा है? ये गवर्नमेंट का वकील है। अब सोच के बोलना, ये वकील किसका है? ये गवर्नमेंट का है। अब ये एडवोकेट सर्विस किसको दे रहा है? गवर्नमेंट को सर्विस दे रहा है, बिजनेस एंटिटी को सर्विस दे रहा है, तो ये सर्विस एग्जम्प्ट है। अब सोच के बोलो, जिसने एग्जम्पशन का चैप्टर पढ़ा ही नहीं तो उसके दिमाग में क्या आएगा? एडवोकेट सर्विस दे रहा है, बिजनेस एंटिटी को सर्विस दे रहा है, आरसीएम लगा देगा वो तो। जिसने एग्जम्पशन पढ़ा है उसके दिमाग में क्लिक कर जाएगा कि अगर एडवोकेट सर्विस दे रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को, लोकल अथॉरिटी को, तो वो एग्जम्पशन में कवर है, चाहे सामने वाली पार्टी बिजनेस एंटिटी ही क्यों ना हो। तो आप समझ पा रहे हो एग्जम्पशन से इंटरलिंकिंग कैसी है। तो इसलिए आपको दिमाग रखना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम में जब क्वेश्चन बनेगा तो मिक्स होके बनेगा, तो आपके दिमाग में क्लैरिटी होनी चाहिए कि भाई साहब अगर मान लो मैंने कहा ना, अभी आपको मैंने प्रैक्टिकल एग्जांपल दे दिया कि जो ईडी है, <clears throat> ED का जो वकील है वो वकील सर्विस दे रहा है, किसको सर्विस दे रहा है? गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को सर्विस दे रहा है। तो ये सर्विस के जो भी वो फीस चार्ज कर रहा होगा उस फीस पर GST एप्लीकेबल नहीं है, बस ये पर ध्यान दो। क्या मेरा पूरी क्लास में क्वेश्चन है जी? क्या इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है जी? सर जी ये ईडी है क्या? लोरी काम ही खत्म हो गया, गलती हो गई मेरे से, माफी चाह माफी चाहता हूं मैं आपसे, मैंने मुद्दा वैसे उठा दिया। अरे नालायको, ईडी एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है जो रेड मारता है, जो आपके मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैंडल करता है। ये तो आपने थोड़ा बहुत लोग के अंदर थोड़ा बहुत समझा ही होगा। ये इतना इतना तो न्यूज में सुन रहे होगे कि ईडी ने केजरीवाल जी को पकड़ लिया। मेरे को यही डर लगता है कि मैं कोई पॉइंट ना उठा लूं और बच्चा उसमें ना घुस जाए। बस आप समझो, इंटेंशन समझो मैं तुम्हें क्या बता रहा हूं। इंटेंशन बस ये निकल के आ रही है कि जो एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट है, ठीक है, उसने केजरीवाल जी को जेल में डाल दिया, वो गवर्नमेंट की एजेंसी है, तो जो उनका एडवोकेट उनको सर्विस दे रहा था वो एग्जाम्प्ट है, बस ये पर ध्यान दो जी। ठीक है, क्लियर है। अब अगले पॉइंट पर आओ जी। अब अगला पॉइंट, अगर अब ध्यान रखना, अगर ये एडवोकेट, अगर इंडिविजुअल एडवोकेट या फर्म ऑफ एडवोकेट, अगर ये एडवोकेट को सर्विस दे रहे हैं, सीनियर एडवोकेट को सर्विस दे रहे हैं या फर्म ऑफ एडवोकेट को सर्विस है तो भी एग्जाम्प्ट है। मतलब एक एडवोकेट दूसरे एडवोकेट को सर्विस दे रहे हैं, एक एडवोकेट फर्म ऑफ एडवोकेट को सर्विस दे रहे हैं, या फर्म ऑफ एडवोकेट एडवोकेट को सर्विस दे रही है, या firm of advocate firm of advocate को सर्विस दे रही है, तो एग्जाम्प्ट है। मैं कहना क्या चाह रहा हूं, एक मान लो बहुत बड़ा केस है, आपको मैं फिर मैं, फिर मैं एग्जांपल देता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल अब केजरीवाल जी का केस चल रहा है, अब केजरीवाल जी के भी ऑब्वियस सी बात है वकील है, अब केजरीवाल जी के भी वकील है, अब वहां पे ना चार पांच वकील जाते हैं, मतलब केजरीवाल जी के चार पांच वकील जाते हैं, तो मान लो उन्होंने एक वकील को हायर किया है और उस वकील ने दो तीन वकील और हायर किए हुए हैं, मतलब एक एडवोकेट दूसरे एडवोकेट को सर्विस दे रहा है और वो इनसे पैसे चार्ज करेगा, मतलब आपस में अगर ये सर्विस का लेन देन हो रहा है ना, तो गवर्नमेंट ने कहा वो सर्विस भी एग्जम्प्ट है, उसमें भी कोई टैक्सेबिलिटी की बात नहीं होगी, बस ये पर ध्यान दो।
फिर अगला पॉइंट क्या निकल के आ रहा है? अगला पॉइंट निकल के आ रहा है कि अगर मान लो ये एडवोकेट अगर सर्विस दे रहे किसी दूसरी बिजनेस एंटिटी को, अच्छा अदर बिजनेस एंटिटी का मतलब क्या है कि ना तो वो इसमें कवर है ना वो इसमें कवर है। फिर अगर उसकी टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है, मान लो 10 लाख 20 लाख या 40 लाख तक है, तो भी GST एग्जाम्प्ट है। और अगर कहीं टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर है फिर GST लगेगा और आरसीएम लगेगा। आप कमाल की बात देखो, आपको मैं क्या दिखाना चाहता हूं, आपको ये दिखाना चाहता हूं आरसीएम में कमाल की बात देखना, सिर्फ इतना हिस्सा आरसीएम में कवर है और चेक करो भाई साहब ये सारा का सारा एग्जम्पशन में कवर है। अब जो अकेला आरसीएम पढ़ रहा है आप सोच लो उसके दिमाग में क्या जा रहा होगा। मतलब जो सिर्फ आरसीएम पढ़ रहा है तो ये आप देख रहे हो, मतलब कहना क्या चाह रहा हूं, ये हिस्सा अलग है, आरसीएम में कितना हिस्सा है बस ये वाला, तो आरसीएम में यही हिस्सा दिया हुआ है। अब जो बिना एग्जम्पशन के आरसीएम पढ़ रहा है आप चेक कर लो वो क्या पढ़ रहा होगा। अब अगर एग्जाम में क्वेश्चन बन गया, काम हो गया ना उसका, क्योंकि उसके दिमाग में सिर्फ उतनी सी एंट्री है कि अगर बिजनेस एंटिटी को दोगे तो आरसीएम है। भाई बिजनेस एंटिटी भी कई तरह की है, अगर बिजनेस एंटिटी इसमें कवर है तो एग्जम्प्ट है, अगर बिजनेस एंटिटी इसमें कवर है तो भी एग्जम्प्ट है, अगर बिजनेस एंटिटी इस पॉइंट में कवर है तो भी एग्जम्प्ट है। यहां कहीं जाके वो टैक्सेबल होगी आरसीएम में, बस ये पर ध्यान दो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ना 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 राहुल तुम उल्टा कह रहे हो, सीनियर एडवोकेट टू एडवोकेट नहीं है, एडवोकेट टू सीनियर एडवोकेट है। अब मैं तुम्हें दिखाता हूं जो तुम पॉइंट बोल रहे हो, अगले पॉइंट पर आ जाओ। अब यहां पे देखो जी, अगर सीनियर एडवोकेट है या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल है, अगर ये सर्विस दे रहे हैं नॉन बिजनेस एंटिटी को तो एग्जम्प्ट है, और अगर ये सर्विस दे रहे हैं बिजनेस एंटिटी को, again central government state government है तो एग्जम्प्ट है। अगर अदर बिजनेस एंटिटी को सर्विस दे रहे हैं, उनकी टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है तो एग्जम्प्ट है, अगर थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर है तो टैक्सेबल है और वो आरसीएम में है। अब यहां पे वो पॉइंट नहीं है जो आप कह रहे हो कि एक अगर कोई सीनियर एडवोकेट है, आप चेक करो यहां पे नहीं लिखा, मतलब एक सीनियर एडवोकेट अगर एक एडवोकेट को सर्विस दे रहा है या फर्म ऑफ एडवोकेट को सर्विस दे रहा है तो वो एग्जम्प्ट नहीं है। बट हाँ अगर वो सामने वाली बिजनेस एंटिटी है, टर्नओवर अगर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है तो यहाँ पे कवर हो जाएगा, बट स्पेसिफिकली वो एग्जम्पशन में यहाँ पे कवर नहीं है, बस ये पर ध्यान दो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? सर आप सारे टॉपिक नहीं करा रहे, सारे टॉपिक ही हो रहे हैं, जब आप डेली आओगे तो पता लगेगा आपको कुछ। ठीक है जी, क्या मेरी बात आपको समझ में आ रही है? तो सिंपल सी बात ये निकल के आ रही है कि ये पूरी की पूरी एंट्री आपकी निकल के आ रही है एडवोकेट वाली, और ये डायग्राम मैंने, मतलब ये नोट्स वैसे मैंने कल आपके TELEGRAM चैनल पे डाल दिए थे। <clears throat> ठीक है जी, आप वहां से जाके इसको डाउनलोड भी कर सकते हो और उसके थ्रू आप ये डायग्राम देख भी सकते हो। अब इससे ज़्यादा हम टाइम लगाएंगे ना तो और लेट हो जाएगा जी। ठीक है, एक बार लास्ट टाइम लगा रहा हूं मैं दोबारा से इसके ऊपर टाइम, एक बार इधर देखो ध्यान से, दोबारा से मैं क्या कह रहा हूं, service provided by <clears throat> हिमांशु अलग से होगा। सर्विस प्रोवाइडेड बाय, एक बार मैं दोबारा से बोल रहा हूं, service provided by individual advocate, firm of advocate. अगर ये दोनों सर्विस दे रहे हैं नॉन बिजनेस एंटिटी को तो एग्जाम्प्ट है। अगर सर्विस दे रहे हैं बिजनेस एंटिटी को, तीन केस हैं, या तो गवर्नमेंट है एग्जाम्प्ट है, अगर ये एडवोकेट है, फर्म ऑफ एडवोकेट है, सीनियर एडवोकेट है, इनको सर्विस देंगे तो भी एग्जाम्प्ट है। अगर अदर बिजनेस एंटिटी है और टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है तो एग्जाम्प्ट है, अगर टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर होगा तो टैक्सेबल होगा, आरसीएम में होगा। फिर अगर मान लो कोई सीनियर एडवोकेट है या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल है, अगर सर्विस देगा नॉन बिजनेस एंटिटी को तो एग्जाम्प्ट है, अगर बिजनेस एंटिटी को देगा सामने वाले गवर्नमेंट है तो एग्जाम्प्ट है, अगर सामने वाले अदर बिजनेस एंटिटी है टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है तो एग्जाम्प्ट है, अगर टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर होगी तो फिर वो क्या हो जाएगा, टैक्सेबल, और वो आरसीएम में टैक्सेबल हो जाएगा। बस ये पर ध्यान दो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? इस पर कोई अमेंडमेंट नहीं है, ठीक है जी। तो अब जाके ये एडवोकेट वाली हमारी एंट्री जो है अब जाके यहाँ पे हमारी खत्म हो जाती है, बस ये पर ध्यान दो। पांच करोड़ की लिमिट एग्रीगेट टर्नओवर, अरे भाई कहाँ पांच करोड़ की लिमिट, वो ई इनवॉइस के अंदर लिमिट है, कहाँ लिमिट बीच में घुसा रहे हो नालायक। ठीक है जी, डन। इसको मैं लॉक कर रहा हूँ, अब मैं इसको लॉक कर रहा हूँ फाइनली। पंद्रह लाख की लिमिट, टू पॉइंट फाइव करोड़ वाला लिमिट। निधि इसके अंदर वो लिमिट कहाँ पे है एडवोकेट के एंट्री के अंदर? आप एग्जम्पशन में चेक करो ना, आप एग्जम्पशन और आरसीएम दोनों को इंटरलिंक करके पढ़ो। चलो जी, मैं इसको लॉक कर रहा हूँ जी। यहाँ पे दस, बीस और चालीस लाख की लिमिट है जो रजिस्ट्रेशन की लिमिट है, यहाँ पे उस लिमिट की बात हो रही है। चलो अगले पॉइंट पर आओ जी। अब ये एडवोकेट वाली एंट्री कंप्लीट हो गई, एक बार दोबारा से नोट्स में देख लेना, आपको और बढ़िया समझ में आ जाएगा जी। अब एक बार आ जाओ, अब अगली एंट्री पर आओ जो हमें करनी है। एक एंट्री हमारी है जीटीए वाली एंट्री जो एग्जाम के अंदर बहुत पूछते हैं जी। अब ये देखो भाई साहब, ये है, आपको मैं दिखा देता हूं, ये देख लो सामने एक बार, ये जीटीए वाली एंट्री है। अब देखो जिसने सिर्फ आरसीएम पढ़ा है, जिसने सिर्फ आरसीएम से एंट्री पढ़ी है, उसने सिर्फ छोटी सी एंट्री पढ़ी है, और जब एग्जम्पशन से इंटरलिंक करके पढ़ोगे तो ये पूरा डायग्राम निकल के आएगा जी। आपको मैं दिखा देता हूं, ये पूरा का पूरा कंप्लीट डायग्राम जो है ना, ये डायग्राम जो है ये पूरा का पूरा जीटीए का है जी। तो ये डायग्राम जो आपके सामने है, ये सारा का सारा डायग्राम जो है ये जीटीए का है, बस ये बात ध्यान दो। गौतम एप्लीकेबल है, आपके एग्जाम के अंदर भी क्वेश्चन बनते हैं जी, ठीक है जी। अब एक बार ऐसा करते हैं, अब मैं पहले आपको एक बार ना आरसीएम वाली एंट्री दिखा देता हूं कि उस एंट्री में क्या है। देखो ये एंट्री है आपकी जीटीए वाली, ये देखो ये एंट्री है।
एक बार जीटीए वाली एंट्री चेक करते हैं, जीटीए वाली एंट्री में क्या लिखा है। अभी देखो ये आरसीएम की एंट्री है, ठीक है जी। अब ये आर मेरे पर्सनल TELEGRAM चैनल पे CA Vivek Gaba के नाम से जो मेरा TELEGRAM चैनल है उसके अंदर जी। अब एक बार चेक करना, यहाँ पे देखो आरसीएम वाली एंट्री क्या निकल के आ रही है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ, मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है। अब गवर्नमेंट ये बात कहना चाह रही है, देखो यहाँ पे क्या लिखा है, गवर्नमेंट कहना चाह रही है supply of services taxable under reverse charge under section nine three of CGST। अब यहाँ पे देखो पहली एंट्री जीटीए की है। अब बहुत ध्यान से पढ़ना, उसने बोला अगर जीटीए, अगर जीटीए, ध्यान सुनो, अगर जीटीए ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस दे रहा है, अगर जीटीए, मैं दोबारा बोलूंगा, अगर जीटीए गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस दे रहा है इन लोगों को, तो आरसीएम लगेगा। सिंपल सी बात क्या निकल के आ रही है, जीटीए मतलब ये जो बाहर ट्रक वाले हैं, जितने भी बाहर ट्रक चल रहे हैं जो गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं, अगर वो ट्रक वाले ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की सर्विस दे रहे हैं इन लोगों को, तो गवर्नमेंट ने कहा ये लोग GST पे करेंगे, उस केस में जीटीए GST पे नहीं करेगा। बस ये बात ध्यान दो जी। अब चेक करते हैं वो किस किस रिसीवर की बात कर रहे हैं। तो उसने बोला अगर जीटीए सर्विस दे रहा है किसी फैक्ट्री को जो फैक्ट्री एक्ट में रजिस्टर्ड है, तो फिर फैक्ट्री वाले GST पे करेंगे, जीटीए GST पे नहीं करेगा। फिर अगर जीटीए किसी सोसाइटी को सर्विस दे रहा है जो सोसाइटी एक्ट में रजिस्टर्ड है, तो फिर सोसाइटी वाले GST पे करेंगे, जीटीए GST पे नहीं करेगा जी। उसके बाद जी अगर जीटीए सर्विस दे रहा है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को, तो फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी वाले GST पे करेंगे, जीटीए GST पे नहीं करेगा। अगर जीटीए किसी भी पर्सन को सर्विस दे रहा है जो GST में रजिस्टर्ड है, मतलब जीटीए सर्विस दे रहा है any registered person under GST, तो वो लोग GST पे करेंगे, जीटीए GST पे नहीं करेगा। अगर जीटीए किसी बॉडी कॉर्पोरेट को सर्विस दे रहा है तो बॉडी कॉर्पोरेट GST पे करेगा, जीटीए GST पे नहीं करेगा। अगर जीटीए किसी पार्टनरशिप हमको सर्विस दे रहा है इंक्लूडिंग एओपी, तो फिर ये लोग GST पे करेंगे, जीटीए GST पे नहीं करेगा। अगर जीटीए किसी कैजुअल टैक्सेबल पर्सन को सर्विस दे रहा है तो फिर कैजुअल टैक्सेबल पर्सन GST पे करेगा, जीटीए GST पे नहीं करेगा। अब देखो अगर मैं आरसीएम की इतनी सी एंट्री पढ़ूं ना, इतनी सी एंट्री पढ़ूं, जिसने आरसीएम की एंट्री पढ़ी है उसके दिमाग में क्या आ रहा होगा, अगर इनको सर्विस दी है तो आरसीएम लगेगा, इनको छोड़कर फॉरवर्ड चार्ज लगेगा, यही दिमाग में आ रहा होगा। बट सर एग्जम्पशन की इंटरलिंकिंग के बाद तुम्हें अब रियलिटी समझ में आएगी कि कहां आरसीएम लगेगा और कहां पे आरसीएम नहीं लगेगा जी। अब मैं तुम्हें वो एंट्री दिखा रहा हूं जो एग्जम्पशन से इंटरलिंक है। अब सारे के सारे बच्चे बहुत ध्यान से देखना, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूं तो सारे बच्चे एक बार यहाँ पे देखें मैंने क्या लिखा है। देखो जी अब बहुत ध्यान देखना, बहुत ध्यान से। मैंने, मैंने क्या लिखा है देखो यहाँ पे, सबसे पहला पॉइंट मैंने लिखा है कि अगर मान लो गुड्स ट्रांसपोर्टेशन है, अब अगर गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन है वो कैसे कर सकते हो, या तो बाय रोड कर सकते हो, ठीक है, या बाय रेल कर सकते हो, या बाय वाटर कर सकते हो, और या बाय एयर कर सकते हो।
सबसे पहला पॉइंट तो समझ लो कि अगर गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन बाय एयर कर रहे हो, बाय एयर, बाय एयर, तो वो GST में कहीं एग्जाम्प्ट नहीं है, तो बाय एयर ट्रांसपोर्टेशन टैक्सेबल है और फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है, क्योंकि आपके सामने उस पर आरसीएम नहीं है। आरसीएम किस पे है? ट्रकों पे है, जो बाय रोड ट्रांसपोर्टेशन हो रही है। उसके बाद, उसके बाद अगर गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन बाय वाटर रूट से कर रहे हो तो गवर्नमेंट का दो केस हैं, या तो इनलैंड वाटरवेज या बाय वेसल। अब अगर इनलैंड वाटरवेज है, इनलैंड वाटरवेज का मतलब क्या होता है? इंडिया की लैंड के अंदर जो वाटरवेज है, मतलब जो नदियां हैं, जो नदियां इंडिया की लैंड के अंदर बह रही हैं, अगर उसके थ्रू ट्रांसपोर्टेशन हो रही है, मान लो कोई कोई बोट है, कोई बोट जा रही है सामान लेके इंडिया की लैंड के अंदर नदियों के थ्रू जा रही है, तो गवर्नमेंट ने कहा वो जो है वो एग्जाम्प्ट है, उस पर कोई भी GST नहीं है। अगर बाय वेसल ट्रांसपोर्टेशन हो रही है तो गवर्नमेंट ने कहा अगर वो ट्रांसपोर्टेशन हो रही है, अगर वो ट्रांसपोर्टेशन हो रही है स्पेसिफाइड गुड्स की, अब अगर वो ट्रांसपोर्टेशन हो रही है स्पेसिफाइड गुड्स की या अदर गुड्स की हो रही है, अब अगर वो स्पेसिफाइड गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन है, अगर वो स्पेसिफाइड गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन है तो फिर तो वो एग्जाम्प्ट है, अगर वो अदर गुड्स की है फिर वो टैक्सेबल है। अब जो स्पेसिफाइड गुड्स है ना, मैं आपको दिखा देता हूं। अब ये स्पेसिफाइड गुड्स मैंने क्लास में याद करवाए थे, ए मंडे को डेट पर चले। मैं दोबारा बोलूंगा, मैंने क्लास में याद करवाए थे ए मंडे को डेट पर चले। मैं दोबारा बोलूंगा, ए मंडे को डेट पर चले। कौन कौन से गुड्स निकल के आ रहे हैं? ए का मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, फिर एम का मतलब मिल्क, सॉल्ट, फूड ग्रेन, फिर ओ का मतलब निकल के आ रहा है ऑर्गेनिक मैन्योर, एम का मतलब न्यूज़पेपर मैगजीन, फिर आपका डी का मतलब डिफेंस मटेरियल, और सी का मतलब जो क्लेमिटी रिलीफ मटेरियल है, ये सब निकल के आ रहे हैं। मतलब अगर इनकी ट्रांसपोर्टेशन हो रही है ना, इनकी ट्रांसपोर्टेशन है, और अगर ये ट्रांसपोर्टेशन बाय रेल हो रही है, सॉरी बाय वेसल हो रही है, तो गवर्नमेंट ने कहा वो तो एग्जाम्प्ट है। अगर किसी और गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन हो रही है तो वो टैक्सेबल है फॉरवर्ड चार्ज में, ये बात ध्यान रखना चाहिए। मैंने क्या बोला, इधर देखो ध्यान से, सबसे पहला पॉइंट सुनो ध्यान से। अगर बाय एयर हो रही है, अगर बाय एयर ट्रांसपोर्टेशन हो रही है, टैक्सेबल किसमें? फॉरवर्ड चार्ज में। बाय रेल, मैंने क्या, सॉरी बाय रेल कह रहा हूं, by water, inland waterways exempt है, by vessel specified goods exempt है, अदर देन स्पेसिफाइड गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन हो रही है तो टैक्सेबल लगेगा फॉरवर्ड चार्ज में। अब आओ, अगर बाय रेल हो रही है, अच्छा क्या आज रेल से भी सामान जाता है? सारे बच्चे बताओ, क्या आज रेल से भी सामान जाता है? हाँ या ना के अंदर, अंदर बताओ, क्या आज रेल से भी सामान जाता है? रेल से, रेल से सामान जाता है, रेल से जाता है। अब रेल से भी ट्रांसपोर्टेशन होती है। अब अगर रेल से ट्रांसपोर्टेशन होती है स्पेसिफाइड गुड्स की, अब स्पेसिफाइड गुड्स से गुड्स कौन से? ए मंडे को डेट पे चलें, याद करवाना, ए मंडे को डेट पर चलें, तो ए का मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, एम का मतलब मिल्क सॉल्ट हो गया, फिर ओ का मतलब ऑर्गेनिक मैन्योर, एन का मतलब न्यूज़पेपर, डी का मतलब क्या आएगा अपना, अपना डी का मतलब यहां पे निकल के आएगा डिफेंस मटेरियल हो गया, और सी का मतलब जो हो गया क्लेमिटी के लिए जो आपका रिलीफ मटेरियल है वो। तो ये सारे के सारे गुड्स एग्जाम्प्ट है, बस ये पर ध्यान दो, ये सारे के सारे गुड्स यहाँ पे एग्जाम्प्ट है।
हाँ जी, वेसल वाली टैक्सेबल होगी अगर वो स्पेसिफाइड गुड्स नहीं है और फॉरवर्ड चार्ज में। अब देखो नॉन स्पेसिफाइड गुड्स जा रहे हैं बाय रेल के थ्रू तो फिर वो टैक्सेबल है फॉरवर्ड चार्ज में। मेरे को नहीं पता कितने बच्चे मेरे सामने इंटेलिजेंट बैठे हैं, चेक करो जहां जहां आपको मैं दिखाऊं, देखो यहां पर टैक्सेबल, ये टैक्सेबल हो गया, और ये देखो ये, ये भी टैक्सेबल हो गया, और बाय एयर वाला भी हो गया। जहां जहां टैक्सेबल है ना वहां वहां फॉरवर्ड चार्ज है, क्योंकि आरसीएम सिर्फ ट्रक वाले केस में है और किसी केस में आरसीएम नहीं है, बस ये बात ध्यान दो। अब आएगा सबसे मेन मुद्दा, अगर गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हो बाय रोड, अब मेन पॉइंट पर आओ, अगर ट्रांसपोर्टेशन हो रही है बाय रोड, अगर बाय रोड हो रही है तो गवर्नमेंट ने कहा देखो जी अगर बाय रोड हो रही है ना, तीन तरीके हैं, या तो जीटीए के थ्रू हो रही है, जीटीए, या तो जीटीए के थ्रू हो रही है, या थ्रू कोरियर हो रही है, या थ्रू अदर हो रही है। अदर मतलब रिक्शा, बाइक, स्कूटर, कार, इनके थ्रू हो रही है तो भाई वो एग्जम्प्ट है, फिर वो एग्जम्प्ट है, फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर बाय रोड ट्रांसपोर्टेशन हो रही है किसी अदर मोड से तो एग्जम्प्ट है, अगर बाय कोरियर हो रही है तो वो टैक्सेबल है, फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है। अगर वो बाय कोरियर हो रही है, आपके घर में कोरियर आते हैं, उसमें गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन होती है ना, कोरियर के थ्रू होती है ना, तो उस पर GST लगेगा फॉरवर्ड चार्ज में, उस पर आरसीएम नहीं है। अब आ जाओ, अगर ट्रांसपोर्टेशन हो रही है थ्रू जीटीए, किसके थ्रू हो रही है? थ्रू जीटीए। जीटीए मतलब ट्रक वाले। अब अगर वो ट्रक वाला, अगर वो ट्रक वाला ये स्पेसिफाइड गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन कर रहा है, मतलब ये गुड्स लेके जा रहा है, ये वाले गुड्स लेके जा रहा है, तो गवर्नमेंट ने कहा फिर तो वो एग्जाम्प्ट है। मान लो न्यूज़पेपर लेके जा रहा है, मैगजीन लेके जा रहा है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लेके जा रहा है, ऑर्गेनिक मैन्योर लेके जा रहा है, ये ट्रक में सामान जा रहा है, ट्रक वाला जितना मर्जी भाड़ा चार्ज करे उस पर GST नहीं है, गवर्नमेंट ने सारा एग्जाम्प्ट कर रखा है, इन गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन सारी एग्जाम्प्ट है। पहली बात तो ये। सर अगर, अगर मान लो क्या हो गया, अरे इधर देख लो यार, यार हद हो गई। एक तो ना कोई कॉन्सेप्ट अगर बीच में चल रहा हो एक बार उसको चलने दिया करो। प्रॉब्लम पता क्या ये, ये आपको पता नहीं है सर, मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, आपको मैं लिख के गारंटी दे रहा हूं, आप अगर इंटरलिंकिंग के साथ नहीं पढ़ोगे ना तो एग्जाम में तुम्हारे तोते उड़ेंगे। और आप खुद भी देख सकते हो कि आरसीएम की एंट्री कितनी है और एग्जम्पशन की इंटरलिंकिंग कितनी है। और उस बच्चे के बीच में डाउट ये चल रहा है कि सबसे पहले GST कहाँ पे इफेक्ट में आया था, आसाम के अंदर आया था, तेलंगाना के अंदर आया था। वो क्वेश्चन अब दोबारा जिंदगी में कभी नहीं बनेगा, और अब बनेगा तो उसका मैं रिप्लाई कर दूंगा, पर पहले अभी सुन लो, ये, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट चल रहा है जी, सुनो ध्यान से मैं कहना क्या चाह रहा हूं। अब अगला पॉइंट क्या निकल के आ रहा है, अगला पॉइंट ये निकल के आ रहा है कि अगर, अगर मान लो हो रही है नॉन स्पेसिफाइड गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन, अब अगर मान लो नॉन स्पेसिफाइड गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन हो रही है तो क्या करेंगे, तो गवर्नमेंट ने कहा फिर वो डिपेंड करता है जीटीए ने ऑप्शन कौन सा लिया है। दो केस है, या तो उसने ऑप्शन लिया होगा पांच परसेंट वाला या ऑप्शन लिया होगा बारह परसेंट वाला। अब अगर जीटीए ने बारह परसेंट वाला ऑप्शन लिया ना, तो बारह परसेंट वाला ऑप्शन लेगा तो ऑलवेज फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है, फिर वो आरसीएम नहीं है।
क्योंकि आरसीएम की एप्लीकेबिलिटी तब है अगर वो ऑप्शन लेगा पांच परसेंट वाला। मैं दोबारा बोलूंगा, आरसीएम की एप्लीकेबिलिटी तब है अगर वो ऑप्शन लेगा पांच परसेंट वाला। अब जीटी ने ऑप्शन ले लिया मान लो पांच परसेंट वाला, तो अब ये चेक करो, अब ये चेक करो, ये सप्लाई दे किसको जा रही है, या तो रजिस्टर्ड पर्सन या वो अनरजिस्टर्ड पर्सन। अब अगर जीटीए ऑप्शन ले रहा पांच परसेंट वाला और सर्विस की सप्लाई कर रहा है अनरजिस्टर्ड पर्सन को, मैं दोबारा बोलूंगा किसको, अनरजिस्टर्ड पर्सन को, तो अनरजिस्टर्ड पर्सन के भी दो केस हैं, या तो वो स्पेसिफाइड अनरजिस्टर्ड पर्सन है या वो नॉन स्पेसिफाइड अनरजिस्टर्ड पर्सन है। अब कोई मेरे को बताएगा स्पेसिफाइड अनरजिस्टर्ड कौन से हैं? फैक्ट्री। हाँ अब तुम्हें समझ में आ रहा होगा भाई साहब कहां आरसीएम है, फैक्ट्री। और बोलो society, cooperative society, partnership firm, body corporate, वो सब के सब कौन है? चाहे वो GST में अनरजिस्टर्ड है, चाहे वो GST में अनरजिस्टर्ड है, तो भी वो GST पे करेंगे, उनको रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है। याद करो सेक्शन 24 के अंदर जो लोग आरसीएम में GST पे करते हैं उनका रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी होता है। तो अगर ये लोग अनरजिस्टर्ड भी हैं तो भी ये GST पे करेंगे, क्योंकि इनको GST में करवाना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन। बस ये बात ध्यान दो जी। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है जी, अब अगर स्पेसिफाइड है, फैक्ट्री है, सोसाइटी है, कोऑपरेटिव सोसाइटी है, पार्टनरशिप फर्म है इंक्लूडिंग एओपी, तो इस केस में टैक्सेबल अंडर आरसीएम में टैक्सेबल। और बाकी जो नॉन स्पेसिफाइड अनरजिस्टर्ड है, नॉन स्पेसिफाइड में कौन आएगा जी, जो आपके स्पेसिफाइड वाली कैटेगरी में कवर नहीं है। अब यहां पे ध्यान रखना, इंडिविजुअल तो आ जाएंगे, एक स्पेशल मैं बताने जा रहा हूं, अगर कै, कोई कैजुअल टैक्सेबल पर्सन है अनरजिस्टर्ड, वो भी गवर्नमेंट ने एग्जम्पशन में एग्जम्प्ट कर रखा है। ऐसा पता मैं क्यों कह रहा हूं? अब अगर तुम आरसीएम की एंट्री देखोगे, आप चेक करो आरसीएम की एंट्री अगर आप चेक करोगे, यहां पे उन्होंने लिखा है ना casual taxable person, any casual, but any नहीं आएगा। अगर एक कैजुअल टैक्सेबल पर्सन अनरजिस्टर्ड है, ये एग्जम्पशन लिस्ट में एग्जम्प्ट है, तो मतलब यहां जो कैजुअल है ना वो पता कौन सा है, ये रजिस्टर्ड पर्सन वाली कैटेगरी में कवर होगा तो आरसीएम लगेगा, नहीं तो नहीं लगेगा जी। अब सोच के बोलना, जो सिर्फ आरसीएम वाली एंट्री पढ़ के जा रहा है तो उसके लिए तो कैजुअल टैक्सेबल पर्सन पे ऑलवेज क्या लगेगा, आरसीएम लगेगा, जबकि ऐसा तो है ही नहीं। जबकि कैजुअल टैक्सेबल पर्सन, अब चेक करो एग्जम्पशन के एंट्री से, अब अगर कैजुअल टैक्सेबल पर्सन अगर अनरजिस्टर्ड है तो वो एग्जम्पशन में कवर है, और बाकी कोई भी अनरजिस्टर्ड है इनको छोड़कर उस पर भी GST एग्जम्प्ट है, कोई भी GST एप्लीकेबल नहीं होगा। मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूं तो मुझे आंसर देना चाहिए, मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूं तुम मुझे आंसर देना, आप मेरे को आंसर दे सकते हो। एक बात मेरे को बताना, आपको घर की शिफ्टिंग करनी है, सोच के बोलना, आपको ना घर की शिफ्टिंग करनी है, बताओ आपको घर की शिफ्टिंग करनी है, आपने एक ट्रक वाला बुलाया कि घर की शिफ्टिंग करनी है, आपको मान लो दिल्ली से चंडीगढ़ जाना है, उसने कहा ठीक है सामान चंडीगढ़ भेज दूंगा और मैं मान लो बीस हजार रुपये लूंगा सामान भेजने के, अब वो तुम्हारे घर की शिफ्टिंग करवा रहा है, क्या इस पे GST लगेगा नहीं लगेगा बताओ, सारे बच्चे बताओ, क्या इस पे GST लगेगा नहीं लगेगा?
जल्दी बताओ क्या इस पे GST लगेगा नहीं लगेगा? मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, क्या इस पे GST लगेगा या नहीं लगेगा? यस या नो, फटाफट से आंसर दो। क्या लगेगा नहीं लगेगा? नहीं लगेगा। जीटीए सर्विस दे रहा है अनरजिस्टर्ड पर्सन को तो GST नहीं लगेगा जी। अब ये वही आंसर दे पाएगा जिसने एग्जाम्पशन का चैप्टर पढ़ा होगा। अच्छा एक बात और बताओ, अगर जीटीए सर्विस दे रहा है फैक्ट्री को और फैक्ट्री GST में अनरजिस्टर्ड है बट फैक्ट्री एक्ट में रजिस्टर्ड है, अब बताओ क्या होगा जी? अब तुम्हें मजा आएगा इस डायग्राम के बाद, इस डायग्राम के बाद ना अब तुम्हें मजा आएगा, अब तुम्हें मजा आएगा। मेरे को आंसर दो, अगर जीटीए मेरे बच्चे, अगर जीटीए सर्विस दे रहा है फैक्ट्री को, फैक्ट्री एक्ट में रजिस्टर्ड है बट GST में अनरजिस्टर्ड है, क्या GST लगेगा? यस लगेगा GST, और फैक्ट्री GST यहां पर पे करेगी, आरसीएम में लगेगा, ये बात ध्यान दो जी। तो अब तुम्हें समझ में आ रहा होगा क्या इंटरलिंकिंग बन रही है, बात समझ में आ रही है? और अगर जीटीए सर्विस दे रहा है किसी रजिस्टर्ड पर्सन को तो फिर टैक्सेबल है आरसीएम में, बट अगर ये रजिस्टर्ड पर्सन वही सेंट्रल गवर्नमेंट है, लोकल अथॉरिटी है, स्टेट गवर्नमेंट है, तो उस केस में गवर्नमेंट ने कहा जी हम GST एग्जाम्प्ट कर देंगे अगर वो GST में रजिस्टर्ड है टीडीएस काटने के पर्पस के लिए, ठीक है। तो ये पूरी एंट्री इस तरह से निकल के आ रही है जी। लो जी, अंकिता कह रही है चैप्टर कौन सा चल रहा है? मेरे बच्चे एक GST है, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, उसमें एक चैप्टर है रिवर्स चार्ज का, वो चल रहा है, उसके साथ हम एग्जम्पशन की इंटरलिंकिंग कर रहे हैं, उसके साथ हम एग्जम्पशन की इंटरलिंकिंग कर रहे हैं, बस ये बात ध्यान दो जी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छा अब सुनो ध्यान से, अब सुनो ध्यान से, अब मेरा पूरी क्लास से एक और क्वेश्चन है। अब याद करो एक पॉइंट आपको मैंने करवाया था जहां पर अमेंडमेंट आई थी। अमेंडमेंट मैंने कहां पर आई थी? जहां पर 12% है वहां पर क्या लगेगा? फॉरवर्ड चार्ज। जहां पर 5% है, जहां पर 5% है वहां पर आरसीएम है। अब 5% वाले केस के अंदर भी याद करो फॉरवर्ड चार्ज वाला ऑप्शन आ चुका है, याद आ रही है? 5% मैं वही बता रहा हूं जी, पांच, अरे यही तो रहा पांच बारह, नालायक बच्चा कह रहा वो है नहीं क्या पांच बारह, क्या पढ़ रहे हो फिर तुम? ये इधर लिखा तो है पांच और बारह, लिखा तो है बारह में ऑलवेज फॉरवर्ड चार्ज है, पांच, ये सारी बातें पांच में हो रही हैं, बारह में तो फॉरवर्ड चार्ज है, पांच में क्या लगेगा? आरसीएम। याद करो मैंने कहा था पांच परसेंट वाले केस के अंदर भी फॉरवर्ड चार्ज वाला ऑप्शन आ चुका है, याद है आपको? अगर आप पांच परसेंट में कवर हो तो भी तुम फॉरवर्ड चार्ज का ऑप्शन लिख सकते हो। देखो आरसीएम नोट एप्लीकेबल, आरसीएम नहीं लगेगा। अगर आप डिक्लेरेशन फाइल करके देते हो, आप ऑप्शन लेते हो फॉरवर्ड चार्ज का और आप डिक्लेरेशन फाइल करके दे देते हो कि भैया रिसीवर को कि डिक्लेरेशन दे दी, डिपार्टमेंट को डिक्लेरेशन दे दी कि मैं इस पे GST पे करूंगा, तो फॉरवर्ड चार्ज के अंदर भी आप GST पे कर सकते हो। अब पांच परसेंट के अंदर भी ऑप्शन आ चुका है, बस ये पर ध्यान दो।
क्या मेरी बात समझ नहीं आ रही है क्या? जैसे हाँ जैसे ऑथर टू पब्लिशर में था ना, जैसे आपका ऑथर टू पब्लिशर वाले केस में था, सेम यहां पर भी आ चुका है। फाइव परसेंट वाले केस में गवर्नमेंट कह रही है आपको ऑप्शन मिल जाएगा फॉरवर्ड चार्ज वाला, बस ये पर ध्यान दो जी। क्वेश्चन कैसे बनेंगे? क्वेश्चन यार मैं तुम्हारे लिए लाया तो हूं, बट मैं सोच रहा हूं कि पहले एक बार एंट्री हम कंप्लीट कर लें तो अच्छा है, या क्वेश्चन देखोगे एक बार? चलो बताओ फिर। अब एक बार चलो एक एक क्वेश्चन जीटीए वाला तुम्हें दिखा दूं, एक क्वेश्चन तुम्हें जीटीए वाला दिखा देता हूं, एक क्वेश्चन तुम्हें जीटीए वाला दिखा ही देता हूं। क्वेश्चन कैसा बनेगा, ये तो हो गया कॉपीराइट वाला, टर्नओवर वाला हो गया, ये भी कॉपीराइट वाला हो गया। हाँ ये राजी, लो जी आंसर दो, आंसर दो। क्वेश्चन नंबर एटीन करो, क्वेश्चन नंबर एटीन करो जी। देखो जी क्वेश्चन नंबर एटीन एक बार खुद सोल्व करो। क्वेश्चन नंबर एटीन का पहला पॉइंट सोल्व करना, पहला पॉइंट इस तरह से क्वेश्चन बनेगा ऐसा। वही तो है डिम्पी, वही तो मैं बता रहा हूं। सेंट्रल टैक्स छह परसेंट ना, छह परसेंट सेंट्रल, छह परसेंट स्टेट, टोटल कितना हो गया बारह। तो मैंने वही तो बोला कि बारह परसेंट वाले पर फॉरवर्ड चार्ज है, आरसीएम वाला सिर्फ पांच परसेंट पे है जी। बताओ जी पहले वाले केस में क्या लगेगा, जल्दी बोलो, पहले वाले केस में क्या लगेगा। अब देखो पहले वाले केस में ये सर्विस दे रहा है बारह परसेंट वाला है, अब बारह परसेंट वाला है, ठीक है जी, अब बारह परसेंट वाला है वो GST में अनरजिस्टर्ड है, वैसे एग्जम्प्ट है। तुम लिख रहे हो ना फॉरवर्ड चार्ज, ये तो भगवान का शुक्र बनाओ कि उसने यहाँ पे लिखा हुआ है, क्या लिखा है उसने, उसने लिखा है इग्नोर एग्जम्पशन। वैसे ये एग्जम्प्ट है, अभी हमने पढ़ा नहीं, अभी हमने क्या पढ़ा, अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन को सर्विस दे रहे हो तो एग्जम्प्ट है, चाहे पांच वाला हो चाहे बारह वाला हो, वो तो उसने बोल दिया एग्जम्पशन इग्नोर करो, तब फॉरवर्ड चार्ज में आएगा क्योंकि बारह परसेंट वाला रेट है, बस ये पर ध्यान दो। और सेकंड में, सेकंड में कॉपीराइट की सर्विस है, तो कॉपीराइट की सर्विस अगर दी गई है तो उस केस में आरसीएम एप्लीकेबल हो जाएगा जी। Kamal Jain unregistered famous author है, रिसीव बीस लाख रुपए of concession from PK war publication, तो इसके अंदर आपका GST कौन पे करेगा, पीके वार पब्लिकेशन रिसीवर GST पे करेगा। और यहाँ पे फॉरवर्ड चार्ज वाला ऑप्शन भी वो ले सकता है, बट उसका GST में रजिस्टर्ड होना जरूरी है, तब फॉरवर्ड चार्ज में कवर होगा, बस ये पर ध्यान दो।
एक बार चेक करो, देखो यहाँ पे क्या लिखा है। अब उस केस में जीटीए सर्विस, जीटीए पेबल पांच परसेंट, ठीक है जी, उसमें आरसीएम है। फिर अगर जीटीए बारह परसेंट है, अगर बारह परसेंट है तो उसमें क्या लिखा है, उसमें इन्होंने लिखा है फॉरवर्ड चार्ज। फिर आगे लिखा है therefore in this case tax is payable under forward charge, forward charge लगेगा। फिर क्या लिखा आगे, कह रहे वैसे वो एग्जम्प्ट है, एग्जम्प्ट है सर्विस, हाउएवर उसने आंसर में उसने बोला है कि एग्जम्पशन जो है वो इग्नोर करनी है, इसलिए सर्विस फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल होगी क्योंकि हमने एग्जम्पशन इग्नोर कर दिया। और दूसरे वाले केस में क्या जी, दूसरे वाले केस में आपका आरसीएम जो होगा वो एप्लीकेबल हो जाएगा, देखो आरसीएम लग जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो ये भी लिखा है कि ऑथर जो है फॉरवर्ड चार्ज के अंदर GST पे कर सकता है अगर ऑथर रजिस्टर्ड है, बट यहाँ पे ऑथर क्या है, अनरजिस्टर्ड है, तो यहाँ पे आरसीएम ही एप्लीकेबल होगा, फॉरवर्ड चार्ज वाला ऑप्शन एप्लीकेबल ही नहीं होगा। बस ये पर ध्यान दो जी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है जी? अब एक क्वेश्चन और आपको दिखा दूं, अगर मैं एक क्वेश्चन और भी था यार, ये कौन सा है, ये तो आपका कॉपीराइट वाला है, ये भी कॉपीराइट वाला है, ये क्वेश्चन था तो सही, ये लीगल सर्विस है। चलो एक बार ऐसा करते हैं, पहले गवर्नमेंट वाली एंट्री कंप्लीट कर लें। हाँ हाँ ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा जी। अब ये बताओ, ये बताओ, ये वाला, इसका सेकंड पॉइंट बताओ जी, इसका सेकंड पॉइंट बताओ, सेकंड पॉइंट। हिमांशी इसमें तो प्रोविजन बेस ही आएंगे ना, इसमें प्रैक्टिकल कैसे बनेंगे? ये वाला बताओ जी, ये इसका सेकंड पॉइंट बताओ, सेकंड पॉइंट। रितु ऑप्शन है, फॉरवर्ड चार्ज लगेगा ऐसा जरूरी नहीं है, ऑप्शन है, डिक्लेरेशन देनी पड़ेगी तब जाके फॉरवर्ड चार्ज लगेगा जी। बस अब मैं उसी पे ही आ रहा हूँ खुशबू, अब उसी पे ही आ रहा हूँ बस। जल्दी बोलो क्या होगा जी यहाँ पे, फॉरवर्ड चार्ज लगेगा आरसीएम लगेगा? हाँ जी, अब ये कह रहा है एग्जाम्प्ट है, नालायक। अब एग्जाम्प्ट क्यों हो गया?
आरसीएम लगेगा यार। आरसीएम क्यों लगेगा? पार्टनरशिप फर्म है और पार्टनरशिप फर्म अनरजिस्टर्ड है और वो अनरजिस्टर्ड स्पेसिफाइड वाली कैटेगरी में आती है, तो जो भी स्पेसिफाइड अनरजिस्टर्ड पर्सन होंगे तो उसमें क्या हो जाएगा? आरसीएम लग जाएगा। नालायक, यस बिल्कुल सही बात है, that is unregistered specified person. तो ये अनरजिस्टर्ड है और ये स्पेसिफाइड पर्सन वाली कैटेगरी में कवर है, इसमें आरसीएम लगेगा, बस ये पर ध्यान दो जी। बहुत बढ़िया, वेरी गुड यार। तो इस तरह के एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे। अब देख लो जी, यहाँ पे क्या लिखा है, therefore Amba and company liable to pay GST under RCM. अब बताओ क्या दिक्कत है यार, तो टेंशन मत लो भाई, जो मैंने तुम्हें डायग्राम बना के दिखा दिया ना, तुम्हें मजे आ जाएंगे इस डायग्राम के अंदर, ठीक है। अभी देखो, अब मैं तुम्हें अगला डायग्राम दिखा रहा हूं, तुम्हारी आंखें और खुल जाएंगी। ये देख लो गवर्नमेंट वाला, अब ये पूरा का पूरा डायग्राम ये गवर्नमेंट का है। अब ये पूरा का पूरा डायग्राम जो है ये गवर्नमेंट का निकल के आ रहा है, बस ये पर ध्यान दो, ये गवर्नमेंट का डायग्राम निकल के आ रहा है। अब सुनो यहाँ पे ध्यान से मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। अब यहाँ पे एक बार आ जाओ गवर्नमेंट वाली सर्विस पर आओ। अब इसके चांसेस थोड़े से मुझे कम लगते हैं, मतलब मैं ये नहीं कह रहा बन नहीं सकता, चांसेस थोड़े से कम लगते हैं गवर्नमेंट वाली एंट्री के, मतलब जीटीए वाली एंट्री के पूरे पूरे चांस हैं। और अगर मैं पास्ट ईयर क्वेश्चन देखूं, जीटीए वाला बना हुआ है, लीगल सर्विस बहुत बार बनी है, कॉपीराइट की सर्विस काफी बार बनी है, स्पॉन्सरशिप की सर्विस काफी बार बनी है, मतलब ये एंट्री बार बार बनी है, गवर्नमेंट वाली एक या आधी बार बनी है जी, ठीक है। बट करनी हमें है जी, करनी हमें है। इधर सुनो, मैं ध्यान से कहना क्या चाह रहा हूं, प्लीज बातचीत नहीं। अब एक बार यहां पे आओ जी। अब देखो यहां पे क्या लिखा है, service provided by the central government, state government, union territory और लोकल अथॉरिटी। अगर गवर्नमेंट सर्विस दे रही है, अब चेक करना, अगर गवर्नमेंट सर्विस दे रही है तो गवर्नमेंट ने कहा, सुनो जी, अब अगर गवर्नमेंट सर्विस दे रही है, service provided by the department of post, अगर गवर्नमेंट का पोस्टल डिपार्टमेंट सर्विस दे रहा है, या service related to vessel aircraft, मतलब पोर्ट और एयरपोर्ट, या ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स और पैसेंजर की सर्विस, अगर ये किसी पर्सन को भी दे रहे हैं ना, तो टैक्सेबल है फॉरवर्ड चार्ज में। मतलब अगर गवर्नमेंट का पोस्टल डिपार्टमेंट कोई भी सर्विस दे रहा है, या गवर्नमेंट पोर्ट और एयरपोर्ट से रिलेटेड कोई भी सर्विस दे रही है, या गवर्नमेंट गुड्स की पैसेंजर और ट्रांसपोर्टेशन की कोई भी सर्विस दे रही है, अगर वो किसी को भी दे रही है, अगर वो टैक्सेबल होंगी तो फॉरवर्ड चार्ज में टैक्सेबल है, वहां पर आरसीएम नहीं है। अगर मैं तुम्हें गवर्नमेंट की आरसीएम वाली एंट्री दिखाऊं, चलो मैं तुम्हें दिखाई देता हूं। अब गवर्नमेंट की आरसीएम वाली एंट्री जो है ना, देखो कितनी छोटी सी है। ये गवर्नमेंट की आरसीएम वाली है कि अगर गवर्नमेंट, अगर गवर्नमेंट बिजनेस एंटिटी को सर्विस दे रही है इन सर्विस को छोड़कर, तो उस पर आरसीएम है। और ये सर्विस कौन सी है? वही पोस्टल डिपार्टमेंट वाली। मतलब इतनी छोटी सी एंट्री है कि अगर गवर्नमेंट इनको छोड़कर बिजनेस एंटिटी को कोई भी सर्विस देगी तो गवर्नमेंट ने कहा आरसीएम में है। बट एक्चुअल में रियलिटी क्या है? एक्चुअल में रियलिटी ये है जी।
अब गवर्नमेंट ने कहा देखो जी, अगर गवर्नमेंट इन तीन में से कोई भी सर्विस देगा तो टैक्सेबल होगी फॉरवर्ड चार्ज। अब अगर गवर्नमेंट कोई अदर सर्विस दे रही है, अदर सर्विस मतलब renting of immovable property, visa हो गया, पासपोर्ट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, आधार कार्ड हो गया, पोस्ट ऑफिस की सर्विस हो गया, बैंकिंग की सर्विस हो गया, दुनिया जहान की सर्विस है, टेलीकम्युनिकेशन की सर्विस हो गया, तो अब गवर्नमेंट ने कहा सुन भाई, अगर ये सारी सर्विस अगर नॉन बिजनेस एंटिटी को दी जा रही है तो एग्जम्प्ट है। मतलब अगर इनमें से कोई भी सर्विस नॉन बिजनेस एंटिटी को दोगे तो एग्जम्प्ट है। और अगर ये सर्विस दे रहे हैं बिजनेस एंटिटी को, बिजनेस एंटिटी मींस जो सामने बिजनेस कर रहा है, तो दो केस होंगे, या तो ये सर्विस है रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की और या ये सर्विस है अदर सर्विस। मैं दोबारा बोलूंगा, या तो ये सर्विस है रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की और या ये सर्विस है अदर सर्विस। अब पहले एक बार देखते हैं other service. Renting of immovable property को छोड़कर अगर गवर्नमेंट कोई दूसरी सर्विस दे रही है बिजनेस एंटिटी को, तो गवर्नमेंट का दो केस होंगे, या तो उस बिजनेस एंटिटी की टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है या टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा है। अब अगर उस बिजनेस एंटिटी की टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है तो फिर तो भाई एग्जम्प्ट है, फिर उस पर GST नहीं है। अगर टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा है, मैं दोबारा बोलूंगा, अगर टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा है, दो केस होंगे। अगर बिजनेस एंटिटी सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, लोकल अथॉरिटी है, तो गवर्नमेंट ने कहा वो एग्जम्प्ट है, उस पर कोई भी GST एप्लीकेबल नहीं है। और अगर बिजनेस एंटिटी ये सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट नहीं है, लोकल अथॉरिटी नहीं है, अदर दूसरे लोग हैं, तो उस केस में चेक करो कंसीडरेशन कितना चार्ज किया जा रहा है। अगर उस सर्विस का कंसीडरेशन 5000 तक है तो एग्जम्प्ट है, अगर 5000 से ऊपर है फिर जाके टैक्सेबल है आरसीएम। अब तुम खुद देखना भाई साहब क्या है, हेलो क्या गवर्नमेंट की, ध्यान सुना, गवर्नमेंट की ये वाली सर्विस, ये वाली भी कौन सी, ये वाली सर्विस आप चेक करो सिर्फ आरसीएम में है। अब जो आरसीएम की एंट्री पढ़ रहा है वो क्या पढ़ रहा है तुम खुद ही देख लो, आप देख पा रहे हो मतलब कितना हिस्सा गवर्नमेंट की ये वाली सर्विस यहां से स्टार्ट, ये वाली सर्विस जो है कहीं जाके आरसीएम में है और ये वाली सर्विस पे गवर्नमेंट आरसीएम लगा रही है। और अगर आरसीएम के देखूंगा तो आरसीएम में क्या लिखा है, बिजनेस एंटिटी को दी गई सर्विस आरसीएम में। आप चेक करो आपके सामने क्या है जी। तो पहली बात तो ये चेक करो वो सर्विस कौन सी है, या तो रेंटिंग ऑफ इमूवेबल है या अदर है। अगर अदर है तो दो केस है, बिजनेस एंटिटी के टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है या थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर है। अगर थ्रेशोल्ड लिमिट तक है तो एग्जम्प्ट है, अगर वो थ्रेशोल्ड लिमिट से ज्यादा है तो फिर गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट वाले केस में एग्जम्प्ट है। अगर गवर्नमेंट नहीं है, कंसीडरेशन 5000 तक है तो एग्जम्प्ट है, अगर 5000 से ऊपर होगी तो टैक्सेबल होगी, कहीं आरसीएम में टैक्सेबल होगी, बस ये पर ध्यान दो जी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छा अब आ जाओ, अगर गवर्नमेंट सर्विस दे रही है रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी की सर्विस दे रही है, तो दो केस हैं, या तो business entity central government state government है तो एग्जम्प्ट है। अगर business entity central government state government नहीं है तो फिर कंसीडरेशन अगर 5000 तक है तो एग्जम्प्ट है, अगर 5000 से ऊपर है तो टैक्सेबल होगा आरसीएम में, ये बात ध्यान देना। तो दो केस आरसीएम में है, एक तो ये वाला केस।
ऐसा बताऊं, एक एक टेक्निक बताऊं, एक टेक्निक सुन लो ध्यान से। अब मैं तुम्हें एक टेक्निक बता रहा हूं, सुनो ध्यान से, अब नालायकों एक टेक्निक सुनो। एक तो ये याद करना है, ये मैं येलो कर रहा हूं ये, और एक तुम्हें याद करना है ये वाला हिस्सा। अब सुनो टेक्निक सुनो राहुल, कोई टफ नहीं है। अब मैं तुम्हें बता रहा हूं, अब मैं तुम्हें बता रहा हूं क्या करना है तुम्हें। सुनो इधर सुनो, मेरी, मेरी तरफ आओ। एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, गवर्नमेंट के पोस्टल डिपार्टमेंट ने सर्विस दी है, टैक्सेबल फॉरवर्ड चार्ज। गवर्नमेंट के पोर्ट और गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के पोर्ट और एयरपोर्ट से रिलेटेड सर्विस है, टैक्सेबल फॉरवर्ड चार्ज। गुड्स और पैसेंजर की ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस टैक्सेबल फॉरवर्ड चार्ज अगर है तो। अदर सर्विस में दो केस हैं, या तो रेंटिंग ऑफ इमूवेबल या अदर। अगर रेंटिंग ऑफ इमूवेबल की सर्विस दी जा रही है उस बिजनेस एंटिटी को जो गवर्नमेंट में कवर नहीं है और कंसीडरेशन 5000 से ऊपर है तो टैक्सेबल है, तो आरसीएम में है। अगर रेंटिंग को छोड़कर दूसरी सर्विस है, अगर वो बिजनेस एंटिटी को दी जा रही है, ऐसी बिजनेस एंटिटी जिसकी टर्नओवर थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर है और वो गवर्नमेंट भी नहीं है और कंसीडरेशन भी 5000 से ऊपर है, तब जाके वो टैक्सेबल होगी आरसीएम में। बस ये बात ध्यान दो जी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है जी? तो ये पॉइंट आपको यहाँ पे निकल के आ रहा है और ये पूरा डायग्राम है। एक बार अब आपको पता है क्या करना है, सुनो ध्यान से। देखो इतनी जल्दी समझ में नहीं आएगा सर, एक एक एंट्री पे एक एक घंटा लगता है, ज़्यादा, बहुत कम कह रहा हूँ वैसे तो, ज़्यादा बहुत ज़्यादा लगता है, बट, बट अब इतना टाइम तो हमारे पास है नहीं। आपको एक काम करना है, रिवीजन मैंने करवा दी, डायग्राम आपके TELEGRAM पे, एक बार डायग्राम लेके बैठो, इसकी मेरी आप स्पीड भी स्लो कर सकते हो, 0.75 कर लो ताकि आपको स्पीड थोड़ी और स्लो हो जाए, तो आपको और बढ़िया समझ में आ जाएगा। बट छोड़ के मत जाना, मैं दोबारा बता रहा हूँ, वार्निंग दे रहा हूँ, वार्निंग। ये तीन एंट्री छोड़ के नहीं जा सकते, गवर्नमेंट वाली एंट्री नहीं छोड़ सकते, जीटीए वाली एंट्री नहीं छोड़ सकते और लीगल सर्विस वाली एंट्री नहीं छोड़ सकते। इन तीनों में से कंफर्म क्वेश्चन बनता ही बनता है, तो ये एंट्री आप छोड़ के नहीं जा सकते, बस ये बात ध्यान दो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? डन, कोई दिक्कत तो नहीं है? लॉक कर दूं? नमन कह रहे हैं आज तक ऐसे नहीं पढ़ा, तो अब पढ़ो ना। <laughs> अब पढ़ो मेरे बच्चों, अब पढ़ो, पढ़ना पड़ेगा ऐसे, तभी नंबर आएंगे। अगर आप इंटरलिंकिंग करके नहीं पढ़ोगे तो नंबर ही नहीं आएंगे, वो फिर ऊपर ऊपर से बढ़ के चले जाओगे, फिर आपको लगेगा एग्जाम में क्वेश्चन कहाँ से बन रहे हैं। एग्जाम में क्वेश्चन तो इंटरलिंकिंग के साथ ही बनेंगे। आपके सामने भी क्वेश्चन हमने दो देखे नहीं कैसे इंटरलिंकिंग के साथ बने हुए हैं। अब जिस-, जिसको इंटरलिंकिंग नहीं आती है वो क्वेश्चन का आंसर गलत लिख के आए, उसको लग रहा है वो सही लिख के आएगा जी। इसके नोट्स मैं अपलोड कर चुका हूँ TELEGRAM चैनल पे।
इसके नोट्स मैं अपलोड कर चुका हूँ जी। ठीक है, अब एक बार ऐसा करो, अब एक बार थोड़े से क्वेश्चन देख लेते हैं, एक बार थोड़े से क्वेश्चन देख लेते हैं। और इसमें ना एक दो अमेंडमेंट भी आई है जी, एक दो अमेंडमेंट भी आई है, एक दो अमेंडमेंट भी आई है। नाइन फाइव के अंदर एक अमेंडमेंट आई है, नाइन फाइव के अंदर, बट नाइन फाइव अभी हमने किया नहीं है, तो नाइन फाइव अभी हमें करना है। बट पहले एक बार मेरे को फटाफट से ना क्वेश्चन करवा दो, क्योंकि मेन ये है कि आपके आरसीएम वाले क्वेश्चन हो जाए। एक बार फटाफट से इसका आंसर बताओ जल्दी। आपने सेकंड का तो बताया था, अब फर्स्ट का बताओ। सेकंड का बताया था, फर्स्ट का बताओ, फर्स्ट का। Registered person whose turnover is more than limit, taking service is more than five thousand then RCM. हाँ ठीक है, नाइन फाइव एसीओ का होगा आज। दिव्या उसकी मैं क्लास डालूँगा यूट्यूब पे। जल्दी बोलो फटाफट से क्या होगा इसके अंदर। हाँ नहीं क्या लगेगा यहाँ पर। अब मिस शीनू अंबानी सर्विस दे रही है स्पॉन्सरशिप की किसको, Indian love cricket academy LLP. तो भैया अगर हम स्पॉन्सरशिप की सर्विस देते हैं बॉडी कॉर्पोरेट को या पार्टनरशिप हमको इंक्लूडिंग एलएलपी, तो आरसीएम लगता है। ये एलएलपी है तो आरसीएम लगेगा। तो ये क्रिकेट एकेडमी जो है ये जीएसटी पे करेगी। देखो वही लिखा होगा आरसीएम लगेगा, तो ये क्रिकेट एकेडमी जो है वो जीएसटी पे करेगी। तो पहले का आंसर ही आएगा जी, बिल्कुल सही बात है, अंबानी विल पे जीएसटी जी। ठीक है, अंबानी विल पे जीएसटी। अब अगले पर आओ, इसका मुझे आंसर दो, तीनों का आंसर, तीनों का आंसर, तीनों का, एक दो तीन, तीन क्वेश्चन है, तीनों का आंसर चाहिए, तीनों का आंसर मेरे को चाहिए, तीनों का, तीनों का जी, जल्दी तीनों का आंसर दो, तीनों का जल्दी दो, जल्दी मेरे को तीनों का आंसर चाहिए, तीनों का आंसर। हाँ राहुल कर सकते हो उससे। बोलो मेरे बच्चों, मैं नहीं दूँगा, मेरी तरफ मत देखो भाई, मैंने करवा दिया जो करवाना था। आप ये तुम्हारे एग्जाम में क्वेश्चन बनने हैं, ये तुम्हें करके आने हैं, मेरे को नहीं करके आने, कहीं मेरा मेरी तरफ देख रहे हो तुम। अरे अबे क्रिकेट एकेडमी पे करेगी ना, अंबानी क्यों पे करेगा? अंबानी तो सप्लायर है, शिनू अंबानी तो सर्विस दे रही है, क्रिकेट एकेडमी जो एलएलपी है वो जीएसटी पे करेगी।
फर्स्ट में आरसीएम लगेगा, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है, सिटिंग फीस मिल रही है, ओ क्या बात है, बहुत बढ़िया। पहले में लगेगा आरसीएम, बहुत बढ़िया। दूसरे में Chandan associate provided sponsorship service to Virat cricket academy LLP, तो भैया विराट क्रिकेट एकेडमी एलएलपी, यहां पर भी आरसीएम लगेगा। Legal fees is received by Gaba and advocate from miss Naveen consultant having turnover 50 lakh. अब इसने सर्विस दिया बिजनेस एंटिटी को और बिजनेस एंटिटी की टर्नओवर 50 लाख है, तो यहां पर भी क्या लगेगा, आरसीएम लगेगा। तो ये नवीन कंसल्टेंट जो है वो जीएसटी पे करेगा। ओए एग्जाम्प्ट क्यों है भाई? हेलो, तीसरा एग्जाम्प्ट क्यों है? ये तीसरा एग्जाम्प्ट कहां से कर रहे हो? ओ भिंडी कलर के बच्चे, कौन है? शिवा। तीसरा एग्जाम्प्ट कहां से है? सिद्धार्थ, इंद्रनील, हंसिका। हाँ हंसिका का सही है, इंद्रनील का भी सही है। टैक्सेबल है भाई, चेक करो देखो, पहला पहला भी यहाँ पे आरसीएम में लगेगा, आरसीएम लगेगा, ये लोग जीएसटी पे करेंगे। दूसरा, दूसरे पर आओ, दूसरे पर भी क्या लगेगा यहाँ पे चेक करो, आरसीएम लगेगा। और तीसरे पर भी नालायक हो, तीसरे पर भी क्या लगेगा, आरसीएम लगेगा। ये रिसीवर जीएसटी पे करेगा क्योंकि बिजनेस एंटिटी को सर्विस दी है, टर्नओवर आपकी लिमिट से ऊपर है, तो रिसीवर जीएसटी पे करेगा। बस ये पता, तीनों में आरसीएम लगेगा, तीनों में आरसीएम लगेगा। डन। अनुराग अलग से नोट्स नहीं है उसके, अमेंडमेंट क्लास मेरी प्लेलिस्ट पे डली हुई है जी। अब अगले पॉइंट पर आओ जी, अगले पॉइंट पर आओ फटाफट से। अब आ जाओ अगला क्वेश्चन, ये लो जी, ये करो। ओहो ये नहीं हो पाएगा यार तुमसे, ये मैं करवा दूं, हो नहीं पाएगा तुमसे। नहीं यार तुम, मेरे को लग रहा है तुम टाइम वेस्ट करोगे। नहीं हो नहीं पाएगा तुमसे, नहीं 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 हो पाएगा, तुम बीच में, बीच में रुक जाओगे। करोगे ट्राई? देखो तुम्हारी मर्जी है, वैसे मेरे को लग नहीं रहा तुम कर पाओगे, बाकी देख लो। अरे शिवा, एडवोकेट ने एडवोकेट को कहाँ दी है? वो कंसल्टेंट एडवोकेट कहाँ लिखा है उसने? नॉर्मल कंसल्टेंट कंसल्टेंसी की सर्विस की बात कर रहा है वो, एडवोकेट टू एडवोकेट लिखा होगा। ट्राई करोगे? ऐसे एक बात है, तुम भाई साहब चेंज हो गए हो पहले से। पहले तुम हर क्वेश्चन में कहते थे गाबा कराएगा, अब तुम कहते हो गाबा नहीं कराएगा, गाबा सिर्फ हमें समझाएगा, क्वेश्चन हम करेंगे, पेपर हमारा है। ये चीज तुम्हारे अंदर अच्छी आ गई आजकल। I love you so much. Dishant देखो एक लाइन के अंदर पढ़ के आंसर दे रहे हैं। दिशांत पूरा पढ़ ले नालायक, पूरा पढ़ ले, क्वेश्चन पूरा पढ़ ले, ऐसे आंसर मत दिया करो एक लाइन पढ़ के। अच्छा ऑथर तो फॉरवर्ड चार्ज, क्वेश्चन पढ़ो पहले।
वो कराऊंगा मैं दिव्या, वो कराऊंगा। दिव्यांशी मेरे बच्चे वो रिसीवर है ना, तो रिसीवर एलएलपी है, तो अगर बॉडी कॉर्पोरेट हो या पार्टनरशिप हम हो तो रिसीवर आरसीएम लगता है, तो वहां पे वही तो पे करेंगे। मानसी, मानसी अलग से कोई अमेंडमेंट नहीं है आपके लिए। आप अगर अपना सप्लीमेंट चेक करोगे उसमें आपको डीटी में अमेंडमेंट देखने को ही नहीं मिलेंगी, बस टैक्स रेट में अमेंडमेंट नहीं है, वो मैंने करवाई है। हिमांशी हो जाएगा मेरे बच्चे, हो जाएगा, करवा दूंगा। प्रखर, श्वेता, खुशबू, अलाइस गुप्ता, जल्दी बोलो आंसर क्या आएगा। हाँ जी जल्दी बोलो जल्दी। यहाँ पे कौन GST पे करेगा? रिवर्स चार्ज लगेगा। बट अगर वो कह रहा कि मैं पे ही नहीं करूंगा, मान लो वो कह रहा है मैं पे ही नहीं करूंगा, अगर वो पे करने से मना कर रहा है तो, अगर पब्लिशर पे करने से मना कर रहा है तो, तो क्या ऑथर पे कर सकता है? अगर पब्लिशर पे करने से मना कर रहा है तो क्या ऑथर पे कर सकता है क्या? यस या नो? यस। फिर ऑथर फॉरवर्ड चार्ज में GST पे कर देगा, वो डिक्लेरेशन फाइल कर देगा, उसके बेस पे वो GST पे कर देगा जी। तो देखो यहाँ पे देखो उसने क्या लिखा है। पहले तो भाई साहब उसने लिखा है कि यहाँ पे आरसीएम की बातें होंगी, आपको दिखाता हूँ। तो उसने देखो यहाँ पे लिखा है कि liable to pay GST publisher, publisher pay करेगा। However publisher has completely refuse, कह रहा मैं नहीं पे करूंगा, एसटीसी करा ले, मैं नहीं पे करूंगा। तो फिर ये जो विक्की है हैज एन ऑप्शन, इसके पास ऑप्शन है under forward charge on the same for the purpose he needs to fulfil following condition as per amendment. अब यहाँ पे देखो जी, वो unregistered, since he is unregistered, पहले उसको क्या होना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन, फिर एक डिक्लेरेशन फाइल करनी पड़ेगी। अब डिक्लेरेशन फाइल करनी पड़ेगी डिपार्टमेंट को, और एक डिक्लेरेशन फाइल करनी पड़ेगी सामने वाले पर्सन को, तब जाके फिर वो फॉरवर्ड चार्ज में GST पे कर देगा। बस ये पर ध्यान दो। क्या आपको मेरी बात समझ में आ जाती है साहेबान? देख लीजिए, आ जाती है आपको मेरी बात समझ? चलो बहुत अच्छी बात है फिर तो जी, बहुत अच्छी बात है। अब एक बार आ जाओ फटाफट से, एक आधा क्वेश्चन और देख लेते हैं। अच्छा इसकी टर्नओवर निकाल के दिखाओगे? नहीं यार ये तुमसे हो नहीं पाएगा वैसे, ये टर्नओवर तुम निकाल नहीं सकते। या, याद है कॉम्पोजिशन लेवी की टर्नओवर मैंने कुछ आपको निकालना सिखाई थी, कैसे कैसे एग्रीगेट टर्नओवर निकालते हैं, निकाल पाओगे एग्रीगेट टर्नओवर आप? जी पलक बताओ, खुशबू निकाल पाओगे टर्नओवर? राहुल ट्राई करूंगा बिल्कुल यार। अरे मेरे सुचित्रा, पब्लिशर GST पे करेगा नॉर्मल आरसीएम में, पब्लिशर GST पे नहीं करने से मना कर रहा है, कह रहा मैं पे नहीं करूंगा, तो क्या कोई दूसरा ऑप्शन भी है क्या? यस ऑप्शन है ना, सप्लायर फॉरवर्ड चार्ज में GST पे कर सकता है, ये ऑप्शन है, तो वही तो उसमें लिखा हुआ है।
अरे पलक, एक बात मेरे को बताओ, आ, उसके ऊपर लाइबिलिटी कहाँ से आएगी? उसने रिसीवर से ही तो लेना है, लेना तो रिसीवर से है। फॉरवर्ड और आरसीएम में फर्क क्या होता है? बर्डन शिफ्ट नहीं होता, बर्डन रिसीवर के ऊपर ही आता है। एक में बस रिसीवर गवर्नमेंट को देता है, एक में सप्लायर रिसीवर से लेके देता है। बर्डन रिसीवर की जेब पर ही आना है। कैसी बातें कर रहे हो? यानी कितना आएगा यहाँ पर? बत्तीस लाख, बत्तीस लाख चालीस हजार, बत्तीस लाख चालीस हजार, बत्तीस लाख चालीस हजार, बत्तीस लाख चालीस हजार। ये बत्तीस लाख वाले कौन है? नालायक बच्चे जी, ठीक है जी। अब दिखाता हूँ मैं आपको बत्तीस लाख इन्होंने क्यों बोला है, ये नालायक हैं क्योंकि एक बात मेरे को बताओ, यहाँ पे आठ लाख, ये चार लाख, ये बीस लाख, ये एक लाख बीस हजार नहीं आएगा, ये टैक्स नहीं आएगा। बट एक बात बताओ नालायक को कस्टम ड्यूटी, कस्टम ड्यूटी क्या GST में सबस्यूम हो गई है? तो ऐसा कोई भी टैक्स जो GST में सबस्यूम नहीं हुआ उसको तुम वैल्यू में नहीं जोड़ोगे? क्या फायदा इतना पढ़ाने के बाद भी? नहीं फायदा क्या? और ये चलो ये सप्लाई तो इनवर्ट सप्लाई जो आरसीएम में कवर है ये नहीं आएगी, बट ये चालीस हजार पे तो कस्टम ड्यूटी है, कस्टम ड्यूटी GST में सबस्यूम नहीं हुई है, तो इसको तो हमें लेना है चालीस हजार रुपए को। बत्तीस लाख चालीस हजार आंसर आएगा जी, बत्तीस लाख चालीस हजार आंसर बनेगा, बस ये पर ध्यान दो जी, बत्तीस लाख चालीस हजार बनेगा। हम ये, ये वाली ये लेंगे, ये भी लेंगे, एक्सपोर्ट भी लेंगे, हम GST नहीं लेंगे। और कस्टम ड्यूटी जो है, मैं दोबारा बोल रहा हूं, कस्टम ड्यूटी जो है, कस्टम ड्यूटी ये हम लेंगे क्योंकि ये टैक्स GST में सबस्यूम नहीं हुआ, तो इसको हमें लेके चलना है जी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है जी? डन? हाँ देखा नहीं, वो देखना पड़ता है ना ध्यान से। एक फटाफट से इसका आंसर दो, जल्दी आंसर दो। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर दो जी, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आंसर दो। एक तो हिमांशी मेरे को लग रहा है ना तो पढ़ रही है ना किसी को पढ़ने दे रही है। हिमांशी कह रही है आज मैं कसम खा के आई हूँ कि पूरे एक घंटे मैंने बस चैट करनी है। हिमांशी बेटे पढ़ लो, कल क्या होगा, कल तो मैंने भी नहीं देखा क्या होगा, नालायक। अभी पढ़ लो ना, तुमने, तुम्हें आरसीएम आता है अच्छे से, परफेक्ट तरीके से आता है, तो आता तो फिर क्लास के एंड तक रुको, क्लास के एंड में बताऊंगा। बीच में बार बार मत डिस्टर्ब करो, देखो सारे बच्चे डिस्टर्ब हो रहे हैं। स्टार्ट हो चुके हैं अपराध प्रतीक, स्टार्ट हो चुके हैं मेरे बेटे यार, क्लास नंबर एक वन हो चुकी है, क्लास नंबर वन हो चुकी है, आप जाके चेक करो, आज हमारी हो चुकी है। नहीं इनवर्ट सप्लाई नहीं लेते, इनवर्ट सप्लाई नहीं लेते जी, खुशबू डरना नहीं है, जल्दी बोलो फटाफट से जी।
इसमें क्या लगेगा? इसमें क्या लगेगा? आरसीएम लगेगा। बट वो कह रहा है author can choose the pair under forward charge. क्या ऑथर फॉरवर्ड चार्ज वाला ऑप्शन ले सकता है? यस। आप देख पा रहे हो एक ही क्वेश्चन मल्टीपल टाइम आ रहा है और आप इससे उम्मीद लगा सकते हो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर देखने को मिल सकता है। मैं आपको इसलिए दिखाना चाह रहा हूं, एक ही क्वेश्चन मल्टीपल टाइम आ रहा है कॉपीराइट वाला, और बार बार वो आपसे फॉरवर्ड चार्ज की कंडीशन पूछ रहे हैं। तो इससे आप समझो मैं कहना क्या चाह रहा हूं, ये क्वेश्चन अगर मल्टीपल टाइम आ चुका है तो मतलब आपके एग्जाम के अंदर ही बन सकता है। तो ये कंडीशन तरीके से याद कर लो, और अगर ये याद होंगे तो नंबर तुम्हारे पूरे मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो वही सेम बात बार बार बोल रहा है, वही सेम बात बार बार बोल रहा है, तो एक क्वेश्चन मल्टीपल टाइम बन चुका है तो एग्जाम के अंदर भी बन सकता है, बस ये बात ध्यान दो जी। ये वाला तो हम कंप्लीट कर चुके हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह तो हम कंप्लीट कर चुके हैं जी, ठीक है जी, बस खत्म हो गया। अब क्वेश्चन नंबर हमारे मेरे ख्याल से इसमें अब आरसीएम वाले क्वेश्चन तो हमारे खत्म हो चुके हैं। अब सुनो ध्यान से, अब कल की क्लास का सुनो, और शायद मैं संडे तुम्हारी लंबी क्लास ले लूँ, मतलब संडे आपको मैं बता दूंगा, कोशिश करूंगा दो तीन घंटे की क्लास ले लूंगा। टाइमिंग एक बार आपको बता दूंगा। अभी तो हमारा आज क्या है, आज अपना ट्यूसडे है ना आज तो, हाँ तो संडे मैं कोशिश करूंगा लंबी क्लास ले लूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि इनकम टैक्स की मैराथन से पहले GST हमारा खत्म हो जाए, मतलब उसके बाद हमारा GST ना जाए। तो हम कोशिश करें कि भैया सोलह सत्रह तारीख को ही GST हम नहीं बेच दें, एक आधी लंबी क्लास लेके छोटे मोटे चैप्टर जो बचे हैं उसमें हम कवर कर लेंगे। अब सुनो कल का, पहले सुनो कल का, अब सुनो कल का जी। कल एक तो नाइन फाइव मैं फटाफट से खत्म करवा दूंगा, नाइन फाइव उसमें एक छोटी सी अमेंडमेंट आई है वो देख लेंगे। और कल, कल जो हम चैप्टर डिस्कस करेंगे, कल हम चैप्टर डिस्कस करेंगे, कल हम चैप्टर डिस्कस करेंगे, हाँ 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 कॉम्पोजिशन स्कीम हो गया, कॉम्पोजिशन स्कीम कर लिया हमने, बताना एक बार मेरे को, क्या कॉम्पोजिशन स्कीम हो गया GST के अंदर है, हो गया। ऐसा करते हैं कल वाली क्लास में, अच्छा हमारा एक वो टॉपिक भी तो बचा है ईवे बिल वाला, ईवे बिल भी तो बचा है, तो कल एक तो हम ईवे बिल कंप्लीट करेंगे, ईवे बिल, और एक नाइन फाइव, और कल ईवे बिल और नाइन फाइव के जो भी क्वेश्चंस होंगे उसको भी एक बार हम कंप्लीट कर लेंगे जी, ठीक है जी। हाँ उसके बाद टैक्स इनवॉइस, अब मेरे को पता है टैक्स इनवॉइस हो गया, टैक्स इनवॉइस हो गया, रिटर्न हो गया, एग्जम्पशन की एक बार मेरे को रिवीजन करवानी, एग्जम्पशन हो गया, प्लेस ऑफ सप्लाई हो गया। तो मैं कोशिश करूंगा, आज हमारी नौ तारीख है ना, तो मैं कोशिश करूंगा संडे तक तुम्हें निबेड़ दूं, भगवान ने चाहा तो संडे तक तुम्हारी लास्ट क्लास कर दूंगा मैं, ठीक है ना, संडे तक तुम्हारी, तुम्हारी लास्ट क्लास कर दूंगा, ताकि फिर हम अपना इनकम टैक्स के मैराथन में लगे। और फिर रिवीजन करवाने के बाद ना मैं एक्सक्लूसिव सिर्फ प्रैक्टिस सेशन लिया करूंगा, सिर्फ प्रैक्टिस, ठीक है जी, सिर्फ प्रैक्टिस सेशन, मतलब उसमें कोई रिवीजन विजन नहीं होगी। रिवीजन भैया करके आनी है तो इस क्लास से रिवीजन करके आओ, क्योंकि बहुत डिटेल के अंदर मैंने GST की रिवीजन कराई है और तुम्हें फील भी फील भी हो रहा होगा कि रिवीजन हमारी सुपर फास्ट नहीं हुई है, बहुत बढ़िया तरीके से हमने रिवीजन की है GST और अभी चल भी रहा है, ठीक है। फिर मैं सिर्फ प्रैक्टिस सेशन लूंगा, भर भर के प्रैक्टिस करेंगे ताकि एग्जाम में दिक्कत ना आए। समीक्षा GST के अंदर है, रिटर्न अभी करना है जी, अभी करना है मेरे बच्चे, रिटर्न करना है, इनवॉइस करना है, अभी हमें रिटर्न हो गया, इनवॉइस हो गया, कुछ एडिशनल टॉपिक है वो करने हैं हमें जी। रिया ऑलरेडी डली हुई है, मैंने अभी उसका लिंक डाला है, उसमें से देख सकते हो, क्योंकि उसमें कोई अमेंडमेंट नहीं है और 12 घंटे की वो डली हुई है जी। चलो जी, तो बाकी मुलाकात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। कल वाली क्लास में आपने क्या करना है, मैराथन वाली वीडियो सुबह तक कर दोगे ना सबके साथ, वादा वादा करो। चलो, thank you so much, God bless you, love you all, जय हिंद। और बस इस वीडियो को लाइक करो और कमेंट करो भर भर के। Thank you so much, bye bye, love you all, bye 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 bye.